नमस्कार, मैं आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने trader by stock market YouTube channel में। जो लोग फर्स्ट विजिट किए हैं, सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और ये अपना देसी है तो देसी को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यही दो चैनल है सर, इसके अलावा और कोई चैनल नहीं है फिलहाल, ठीक है। तो आइए दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्विंग के रिगार्डिंग, ठीक है। स्विंग के रिगार्डिंग और भी कई चीज़ के बारे में बात करेंगे। और मैं इसलिए बात कर रहा हूँ ना कि काफ़ी दिन हो गया यार, मैं भी बोला ना कि एनालिसिस दे दे के तो मैं इतना दिन हो गया, लेकिन क्या हम लोग किस लिए इस मार्केट में आए थे? तो ये सोचने के बाद ये समझ में आया कि हम तो प्रॉफिट बनाने आए थे, कहीं और हम लोग को रास्ता नहीं दिखा। तो मैं सोचा कि क्यों ना इसी का एक बार विश्लेषण कर दूँ और एक बार बात कर लेता हूँ कि क्या स्थिति है और उसी हिसाब से काम करते हैं, क्योंकि ऑलरेडी इतने सारे मतलब आपको ऑप्शन मिल जा रहे हैं और बहुत कई लोग अच्छे बता भी रहे हैं, बहुत अच्छा भी लग रहा है, और कई लोग अभी भी उसी चक्कर में है कि टोपी पहना दे, ठीक है। तो भाई सोशल मीडिया के ज़माने में गलत चीज़ ज़्यादा दिन नहीं टिकता है, है ना। गलत चीज़ ज़्यादा दिन नहीं टिकता है, पर्दाफाश हो ही जाएगा। अगर मैं गलत रहूँगा, एक मैं बात कह रहा हूँ। तो दोस्तों आप लोगों के सामने मैं पिछले दो साल तो नहीं बोलेंगे, लेकिन तकरीबन डेढ़ दो साल होने जा रहा है, ठीक है। मतलब जनवरी 2022 से मैं आप लोगों के साथ जुड़ा हूँ और ये है जनवरी 2022 से आप लोगों के साथ जुड़ा हूँ और तब से आप लोगों के साथ चल रहा हूँ, ठीक है। तो वही चीज़ मैं बताना चाहा कि गलत चीज़ ज़्यादा दिन नहीं चलता है, आपको शुरू शुरू में बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और आप देखे होंगे, आ, क्या आपने अभी तक मेरा देखा कि कोई भी मैं स्क्रीनशॉट ऐसा दिखा रहा हूँ जहाँ मैं अनाप शनाप, समझ रहे भाई, दुनिया भर का ऐप आता है, ठीक है। ऐप नहीं आता है ना तो एडिट भी हो जाता है स्क्रीनशॉट, लेकिन करना क्यों है, समझ रहे हैं? अगर मेरे को कोई धोखा देना हो या कोई परपंच कराना हो तो तो समझ में आता है, जब कुछ करना ही नहीं है तो मैं क्यों करूं? कितना सटीक बात है। मतलब जब आपको लालच ही नहीं रहेगा तो आप तो सच बोल दोगे ना <laughs> समझ रहे हैं? जब आपका स्वार्थ ही नहीं रहेगा तो आप तो सच बोल दोगे, आपको कोई मतलब नहीं है कि किसी को पसंद आए नहीं आए। और ये जो क्वालिटी है ना, बड़ा मुश्किल से आता है, इतना आसान से नहीं आता है। सच बोलने वाले, मतलब इतना कड़ा तौर से बोलना इतना आसानी से नहीं आता है। मुझे पता है कि मैं थोड़ा टाइट बोलता हूँ या मैं थोड़ा सा स्ट्रिक्ट बोलता हूँ, और आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि मैं क्यों बोलता हूँ, लेकिन आज नहीं पता चलेगा, <laughs> चौबीस का दिसंबर में पता चल जाएगा। आपको क्या लगता है, जो जो मेरे चैनल में लोग पहले आते थे और कमेंट्स करते थे, वो नहीं कमेंट्स कर रहे हैं, तो क्या मुझे उनका ध्यान नहीं है? बिल्कुल है, बिल्कुल है सर। जो लोग मेरे साथ चले आज भी उनका ध्यान है, ऐसा नहीं है कि मैं उनको भूल गया हूँ ना, नाम भी बता सकता हूँ, ठीक है। लेकिन क्या है ना, मुझे लगता है कि उनको ऐसा लगने लगा कि नहीं सर भूल गए हूँ। अरे नहीं भाई, बाई नेम बोल सकता हूँ। तो देखिए दोस्तों, कोई गलत चीज़ हमने आप लोगों को नहीं बताया है, मैंने वही बताया जो मैंने देखा, जो मैंने किया, और जो मैं देख रहा हूँ कि लोगों को मूर्ख बनाया जा रहा है, मतलब धड़ के बुर्बक बनाया जा रहा है और पैसों लिया जा रहा है। लोग बुर्बक बनने के लिए पैसा दे रहे हैं, बताइए।
अब बाद में क्या बोल देंगे कि हाँ ये तो मार्केट है। अरे मार्केट है, करते हैं ना हम एनालिसिस मार्केट का, कहाँ जाता है मार्केट देखिए, कभी सुने मेरे मुंह से कि ना नहीं तो मार्केट है, यहाँ तो ऐसा ही होता है। भाई जब आप डाटा को लेके चलिए, यहाँ देखिए, समझना तो पड़ता है, दिमाग तो लगाना पड़ता है, भेजा खपाना पड़ता है। अगर नहीं खपाना है तो मैं भी बोल दूंगा हाँ मार्केट है सर, ये तो मार्केट है, ठीक है। हम हर बार आपको बाकायदा रीज़न के साथ डाटा के हिसाब से एक एक चीज़ बताते हैं। बताते हैं कि नहीं बताते हैं, आपको खुद लगेगा कि नहीं। जो सच है वो आप कमेंट्स करिएगा। देखिए हम कभी आप लोगों को कमेंट्स करने बोलते नहीं है, लेकिन कभी का लगता है कि नहीं रियली आप लोगों को भी कमेंट्स करना चाहिए, और आप लोग बहुत कमेंट्स करते हैं। इतना का तो मैं क्या बोलते हैं उसको भागीदारी नहीं हूँ। <laughs> बहुत अच्छा लगता है आप लोगों को कमेंट्स पढ़ के, और मैं मोटिवेट होता हूँ आप लोगों के कमेंट्स पढ़ के। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए आज ऐसा है कि आपको Share Market में ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा, छोटी सी बात बता के ख़त्म करूँगा वीडियो, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है मेरा। बताना पड़ता है ना, फाइनेंस चीज़ है, ऐसे हवा में तो कुछ नहीं ना समझा सकते हैं, हैं? जो बात है क्लियर बोलेंगे। आज एक भाई का कमेंट्स पढ़ के ना अंदर से झंझोड़ दिया मेरे को, मतलब हिला दिया कि यार मेरे चलते कोई भाई प्रॉफिट बुक कर रहा तो मतलब कितना इनोसेंट है, आप समझ रहे हैं। भले वो मतलब अंदर से मेरे को लगा कि नहीं चलो किसी आदमी का बना, तो यही तो मेरा शुरू से उद्देश्य है ना। गरीब ढूंढने आदमी जान, गरीब ढूंढने के लिए आदमी जाता है। अरे हम गरीबी को ही नहीं रहने देंगे, गरीब क्यों ढूंढने जाएंगे, हैं? और आज के डेट में मैं सही बता रहा हूँ, सबसे बड़े गरीब तो हम लोग हैं, खासकर नौकरी पेशा लोग सबसे बड़े गरीब हैं सर। इस बात को आप भी जानते हो। सरकार भी हम लोग को गरीबी रेखा में डाल रखी है, लेकिन बस एक चोला पहन रखे हैं कि ना हम तो मिडिल क्लास है, क्या करें। हकीकत है भाई, हकीकत है। तो कोई नहीं, कोशिश है, पूरा जद्दोजहद है और निकल तो जाऊंगा। जब तक आपको बीमारी का पता नहीं चलेगा आप कैसे निकलिएगा। जब आपको पता चल गया कि नहीं यार मेरे को कम से कम आज के टाइम में दो ढाई लाख रुपया होना चाहिए, तो आपको उसके हिसाब से आपको चलना पड़ेगा। कोई जादू नहीं है भाई, कुछ नहीं है। जो काम आप करते हो वही अपना बिजनेस, जॉब जो भी है उसको करके आप धीरे धीरे आगे बढ़िए। रातों रात कोई अमीर नहीं बनता है। अगर कोई बना है तो चोर डकैत हो सकता है या लॉटरी मैन हो सकता है, और अगले दिन फिर वो गरीब भी हो जाएगा। इसकी गारंटी मेरे से ले लीजिए आप, ठीक है। तो एक्चुअली होता क्या है कि लोगों के पास पैसा होता है, बहुत मेहनत का कमाई है, ठीक है। तो जब मेहनत का कमाई है तो उसको लगाने के लिए आपके पास क्या ऑप्शन उपलब्ध है। मान लीजिए कोई नौकरी पेशे है, चाहे मैं ही मैं, मैं अपना ही बताता हूँ, दूसरे को क्यों बोलूँ, मैं क्या कर सकता हूँ। सबसे पहला, मैं सभी ऑप्शन को आजमाया हूँ। सबसे पहला 2003-4 में उस समय पिताजी से बोले कि कहाँ पैसा लगाए पापा बताइए। तो बोले कि ऐसा करो, चलो अंकल से पूछते हैं। अंकल उस गए उनके पास, बोले बेटा ऐसा करो, तुमको कुछ नहीं करना है, तुम जाके पीपीएफ में लगा लो, पोस्ट ऑफिस में, ठीक है। जो पुराने लोग होंगे उनको पता है कि पोस्ट ऑफिस में पहले एक साल में सेवेंटी फाइव थाउजेंड ही जमा होता था, इससे ज़्यादा नहीं होता था। अभी ये डेढ़ लाख होता है, ठीक है। ये 2000 के समय की बात है, 2003, 4, 5। और उस समय ये नेट बैंकिंग पोस्ट ऑफिस में, पोस्ट ऑफिस पूरे हिंदुस्तान का एक साथ जुड़ा हुआ नहीं था लिंक, ये शायद 2018 में जनवरी में जुड़ा था, ठीक है। तो आप कहीं दूसरे शहर में हैं तो वहाँ पोस्ट ऑफिस में नहीं डाल सकते, आपको अपना शहर में आके उसी पोस्ट ऑफिस में जाके और उसी अकाउंट में डालना पड़ रहा था। मतलब पोस्ट ऑफिस में पैसा डालना भी ना लगता था कि शंकर जी को जल चढ़ाने के लिए हम लोग को जाना पड़ रहा है, हैं बाबा धाम, ये स्थिति था। फिर भी हम लोग निवेश करते थे, काहे तो सेफ था।
ठीक है, उसके बाद पिताजी ने बोला चलो बेटा गोल्ड में लगा लो। चलो भाई मैंने गोल्ड में भी लगा लिया, इसका मेकिंग चार्ज मार दिया। सही बता रहे, इसका जो है मेकिंग चार्ज जो है वो मैं हम लोग को ढंग से मतलब ले लेता था। और <clears throat> जमशेदपुर के टाटा के जो भी हैं रहने वाले उनको ही पता है छगन लाल का नाम, सॉरी ये कोई प्रचार नहीं है, मतलब एक बात बता रहे, और मेरे बोलने नहीं बोलने से क्या है, अच्छा है, बहुत अच्छा है। मैं इसीलिए ना मारवाड़ी को बहुत इज्जत करता हूँ, बहुत दिल से इज्जत करता हूँ। भाई साहब गजब का उनका मनमोहन मतलब उस समय था, नब्बे के दशक में जाते थे पिताजी के साथ, और मतलब अपना चेयर छोड़ के अंकल उठ जाते थे कि हाँ आइए आइए आइए, ठीक है। हमारे पिताजी कोई बहुत बड़े वो नहीं थे, बिजनेसमैन नहीं थे, नहीं, हम लोग को लगता था कि पापा का इतना इज्जत वाला, लेकिन मैं जब बाद में इस चीज़ को अब समझता हूँ कि वो अंकल उस समय फाइनेंशियल लिटरेसी का ना <laughs> किताब का जीता जागता उदाहरण थे, और आज भी ऐसे लोग क्या मतलब बचपन से ही सीखे हैं, तभी तो धन्य है भाई। मतलब अच्छा खासा जो पिताजी दस हज़ार का करना था वहाँ पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपया का सामान लेके मेकिंग चार्ज भी, लेकिन जाना उन्हीं के पास, इतना मतलब था। बहुत सुंदर उदाहरण आज भी ध्यान में है। तो उस समय गोल्ड में किए तो मेकिंग चार्ज ज़्यादा काट दिए <laughs> आज भी याद है, तो मेकिंग चार्ज बड़ा करता था। तो गोल्ड बाद में, और गोल्ड पहले नहीं भागा है, नब्बे के दशक में देख लीजिए, नाइन्टी फाइव तक देख लीजिए, गोल्ड नहीं भागा है, दो हज़ार तक देख लीजिए, गोल्ड नहीं भागा है। दो हज़ार दो के बाद गोल्ड में एक रैली शुरू हुआ है, ठीक है। उसके बाद से गोल्ड रुका भी नहीं है। दो हज़ार आठ आते आते तो आग लग गया, दस आते आते तो हो, और आज तो देख ही रहे। तो यहाँ भी हम लोगों ने निवेश कर लिया। उसके बाद थोड़ा सा और माइंड खुला तो सबसे पहले गोल्ड के साथ एल आई सी का भी नंबर आया, जीवन बीमा, वो कर लिया भाई। कितना का किया पता है? दो लाख का, दो में चार मिलेगा, ठीक है, दो में चार मिलेगा। वो वो स्कीम चल रहा था दो हज़ार तीन, तीन में, दो में, तीन में, चार में, ऐसी। तो उस समय हम लोगों ने एल आई सी भी कर लिया। देखिए मेरा ये कहानी नहीं है, ये आपका भी होगा, ठीक है। तो चलिए एल आई सी कर लिया, और हर महीना उसमें हम लोग कितना करता है, अड़तालीस सौ दस रुपया ये छः महीना में करता है। देखिए मैं इसलिए बता रहा हूँ ना कि आपको लगे कि ऐसा नहीं कि मतलब मैं कोई बहुत बड़ा रिच परिवार का नहीं, मतलब मैं तो गरीब हूँ, मैं खुद बोलता हूँ, जिस दिन हो जाऊँगा खुल के बोलूँगा हो गया भाई। तो ये देखिए सिक्स महीना में इतना लगता था, साल का जो है नौ हज़ार जितना लगता था वो देते थे। तो अब भाई इससे आगे, इसके बाद जब इतना हो गया तो पिताजी ने बोला कि चलो ठीक है, ये सब जगह तो कर दिए हो। तो हम बोले पापा अब क्या करें? तो अब उसके बाद निवेश कोई नहीं बताया, उसके बाद शादी ब्याह हो गया। अब फिर जो है ना, जो हम लोग मतलब जो यंग युवक होते हैं, घोड़ा होते हैं अपने क्षेत्र के, उसके पीछे एक टांगा लग जाता है, टांगा जो आजीवन <laughs> घोड़े के पीछे लगा रहता है, समझ ही गए होंगे। तो खींचते रहो भाई <laughs> चाहे आप। तो ऐसे ही करते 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 फिर थोड़ा सा और हुआ सफ़र, तब जाके फिर हम लोग को लगा कि नहीं रियल इंडस्ट्री में घुसना चाहिए, सॉरी रियल इस्टेट में। तो हम लोग का झारखंड में डोमिसाइल आ गया, लो भाई उसमें मेरा थोड़ा लॉस हो गया। <laughs> दो हज़ार दस, कब की बात है, दस, हाँ, आठ, आठ के आठ नौ की बात है, उसमें ही डोमिसाइल आया था, उसमें भी चक्कर हो गया।
तो मतलब कई जगह हम जॉब करें कि वो करें, समझ रहे, कई दिक्कतों के बाद फाइनली जाके उसके बाद, हाँ एक और है ये, इसके बाद नहीं, ये रियल इस्टेट तो उसके बाद लिए ही हैं, उसके बाद अपना तो है ही, भाड़ा में तो लगा ही रखे हैं। फिर उसके बाद क्या हुआ, हम लोगों ने क्या किया, और फिर देखिए चाहत तो था, दिमाग तो था, करना तो है, ये चाहत के साथ हम चल रहे थे, ये मैं अपना बता रहा हूँ। फिर हम लोग को लगा कि नहीं म्यूचुअल फंड यही है, जो है सो है, चल भाई म्यूचुअल फंड में दबा के अच्छा खासा किए। फिर देखे कि यार इसमें तो चार्जेस ज़्यादा काट ले रहा है, हम बोले ओहो ये खेला नहीं होगा, वहाँ से भी निकले। अब आप बताइए तब जाके Share Market में घुसे तो पापा बोले कि देखो Share Market में बेटा याद है ना हम लोग कितना मतलब भरोसा नहीं है, ये है वो है। तो पिताजी का जो है अपना, ऐसा नहीं है कि पापा कोई अनपढ़ गंवार थे, उस समय के ग्रेजुएशन थे सिक्सटी के, तो नो डाउट बहुत वेल डिसिप्लिन थे। तो उन्होंने बहुत अच्छा बताया कि शेयर तो लोगे लेकिन बर्दाश्त करना सीखना पड़ेगा, और वो तुम लोग में है नहीं, क्योंकि तुम लोग यंग हो, नहीं बर्दाश्त कर पाओगे। तो हम लोग बोले कि चलिए ले लेते हैं। फिर शेयर में गए, फिर शेयर के बाद ऑप्शन चेन में गए, फिर बहुत दिन रहे ऑप्शन चेन में भी, चार साल निकाले, एम सी एक्स में गए, वहाँ भी निकाले। सब जगह घूम भटकने के बाद लास्ट में जाके एक ही जगह था etf में, यहाँ अटक गए। क्योंकि ऐसा नहीं है कि ऑप्शन चेन में मुझे आता नहीं है और मैं बता नहीं सकता हूँ। जिस दिन होता है तो ठोक के बोल देता हूँ ना <laughs> कि भाई <laughs> आज डाउन जाएगा, जिस तरह कल बोला था, बोला था कि नहीं बोला था, कल का मार्केट के लिए सुबह में ही बोला ना नीचे जाएगा कर लेना, हुआ ठीक, बहुत किए, लेकिन वो चीज़ नहीं मिला जहाँ मन स्थिर हो। आप पैसा को दो गुना चार गुना कर सकते हो ऑप्शन में, दस हज़ार पंद्रह हज़ार बीस हज़ार को, बीस हज़ार को आप अस्सी हज़ार कर सकते हो, मानता हूँ हो जाएगा, अस्सी हज़ार को जीरो कर लोगे, ये तो कंफर्म है हो जाएगा, ये तो हंड्रेड परसेंट होना ही होना है <laughs> ठीक है। लेकिन हमको बड़ा पैसा लगा के चलना, मान लीजिए पंद्रह लाख बीस लाख पचास लाख, मतलब हम कहाँ लगाएं, ये चीज़ बड़ा फंस गया था कुंडी। तो इसीलिए आज भी मेरा इन सब जगह निवेश है, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, ठीक है। किसी भी चीज़ में मैं कोशिश करता हूँ, कहीं भी आप लोगों को मेरी इस बातों में कहीं आप लोगों को, मैं तो यहाँ तक बता सकता हूँ कि मैं एक एक का नाम तक इस दौरान। तो भाई देखिए हम भी बिल्कुल साधारण परिवार है और मैं भी अभी फाइनेंशियल फ्रीडम लिया नहीं, लेकिन Share Market का मैं इस चीज़ को समझ गया हूँ कि इसको हैंडल कैसे करना है, ठीक है। और इसीलिए मैं आप लोगों को पिछले डेढ़ दो साल हो गया, दो साल नहीं हुआ अभी, डेढ़ साल पौने दो साल पकड़ लीजिए, मैं कंटिन्यू आपको एकाग्रता से वीडियो लाता हूँ और यही चीज़ को बताता हूँ कि Share Market में कुछ मतलब आप जो सोचिएगा ना कि मतलब मतलब कुछ है कि आप जाएं और आपका पैसा डबल ट्रिपल हो जाए, ये नहीं है। ये फैक्ट बता रहे हैं, ये नहीं है। ये सब एक चोचलेबाजी है जो कि आम आदमी को फंसा के और बर्बाद करता है, ठीक है। उसको खींच के लाता है और मतलब जैसे नहीं, जब शेर बूढ़ा हो जाता है तो सोना का कंगन लेके, पढ़े हैं ना पथिक वाला कहानी, हाथ में सोना का कंगन लेके बैठा रहता है शेर, अरे आओ ना ले जाओ ना, तो पथिक पथिक it means रास्ता से जाने वाला राहगीर, वो बोलता है अरे यार तुम्हारे पास आएंगे तुम तो लपेट लोगे, बोले अरे यार मैं देख रहा दांत खत्म हो गया, नाखून खत्म हो गया, हम कैसे मारेंगे तुमको, आओ सोना का कंगन ले जाओ, तुम अपना परिवार को पालो। पथिक चक्कर में फंस गया और शेर के पास चला गया। तो शेर बूढ़ा हुआ था, घास नहीं खाता था, तो भाई साहब रगड़ दिया। <laughs> तो वही है इस मार्केट में ना दोस्त, आपको रगड़ने के लिए ना बतेरे घूम रहे हैं, मैं फैक्ट बता रहा हूँ। बाकी आप तो खुद अब आप लोग खुद जानकार हो गए हैं, बहुत समझदार हो गए हैं, ऐसा नहीं है कि मतलब मैं ही समझदार हूँ, नहीं नहीं, आप लोग नो डाउट बहुत अच्छे समझदार लोग हैं।
ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा मैंने जो है अपना लाइफ का चेंज कर दिया, ट्रैक ही चेंज कर दिया। और जब से ट्रैक चेंज किया सही रहा, ठीक है, और अभी भी सही है। अभी भी भाई ढाई लाख क्रॉस नहीं किया हूँ, <laughs> हो जाएगा ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि और आप लोग जानते हो कि मैं जिस चीज़ पे कमिटमेंट कर लिया ना तो इसका मतलब मैं करके ही मानूंगा, चाहे इसके लिए जो हो जाए। हाँ, कोई गलत तरीका नहीं, किसी का भी मैं कोई नुकसान नहीं करना करूंगा कभी लाइफ में, अपना लिए वो हर वो संभव कोशिश करूंगा जिससे मैं आगे बढ़ सकूं, लेकिन उसमें अगर किसी का भी नुकसान हो रहा है तो मैं छोड़ दूंगा, सिंपल सी बात है। इसीलिए अभी तक मैं इसीलिए कोई ऐसा नहीं काम किया हूँ फिलहाल अभी तक कि जिसमें किसी का आएगा, धीरे धीरे आएगा। कोई हम हम लोग के पास बहुत बड़ा पैसा तो नहीं है, इसीलिए आएगा धीरे धीरे, ठीक है। तो अभी क्या है, देखिए बात करने में बीस मिनट निकल गया, तो चलिए कल सैटरडे है इसीलिए बात कर रहे हैं। तो अभी क्या है, हम लोग को निवेश की बात आती है। अब आप बताइए, जब Share Market में आए तो भाई इतना भयानक डर लगाना, झूठ क्या बोले, आप लोग सोचिएगा आप लोग डरते हैं, हम भी बहुत डरते हैं। ये देखिए पहले दिख गया मेरे को आर कॉम, अरे बाप रे दो हज़ार सात आठ में कहाँ चलता था भाई इसका, आठ आठ सौ के आसपास, एक रुपया का है भाई। बताइए कैसे मतलब आदमी बर्दाश्त करेगा, काहे नहीं गाली देगा, है क्यों नहीं गाली देगा, समझ रहे हैं, क्यों नहीं गाली देगा मार्केट को। ये देखिए हिंदुस्तान मोटर, कभी एक एम्बेसडर का समय था, चलती था, देखिए इसका भी एक सौ अस्सी चाहे चालीस के आसपास आज देखिए गिर के अभी जाके ये ऑपरेटर लोग बढ़ा के किया होगा तो किया होगा, नहीं तो दो रुपया पाँच रुपया दस रुपया में घूम रहा था, बताइए। और आपको दिखाते हैं आइडिया, ग्यारह रुपया पचासी पैसा, चार रुपया अभी गया था, और किसी समय ये सौ रुपया से ऊपर का स्टॉक था, एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस, अब वहाँ से दो रुपया तीन रुपया में भी ये आपको चार रुपया में तो अभी भी आया था, ठीक है, चार रुपया पाँच रुपया, अभी ग्यारह रुपया। तो आपको क्या लगता है मैं इसमें आपको निवेश करने के लिए बोलूँगा? कभी नहीं करना, कभी नहीं करना भाई लोग, अगर समझ रहे हैं तो मत करना, बाकी आपकी मर्जी है। यस बैंक भाई ढाई सौ तीन सौ पौने तीन सौ चलता था, क्या हम पता था उस आदमी को, क्या पता था जिसका डूबेगा, बहुत का तो डूबी गया, निकलिए गया, डी एच एफ एल वो तो भागिए गया ससुरा, जाओ निकल गया वो। तो ये सब देख के ना मन में तो डर बहुत लगता है मार्केट से, मैं फैक्ट बता रहा हूँ, आपसे ज़्यादा डरे हुए हैं भाई, क्योंकि मैं एक ही चीज़ जानता हूँ कि प्रिंसिपल पे नुकसान नहीं कर सकता, और हम लोग उस कंडीशन में नहीं है ना कि रिस्क लेके और रिवार्ड ले। मैं फैक्ट बता रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा रिस्क लेता हूँ, पता है किस पे, मफांग पे, पी एस यू बैंक पे, कोटक अल्फा पे, मैं उस पर रिस्क लेता हूँ भाई। नहीं है मेरा रिस्क लेने का कैपिटल, मेरा अगर पाँच सौ रुपया भी डूबता है ना तो मेरे को लगता है यार क्यों लॉस हुआ, और मैं आप लोगों के सामने अपना पोर्टफोलियो खोल के रख दूंगा, चिंता मत करिए। जिस समय आपके सामने इंट्रोडक्शन होगा, एक साल दो साल तीन साल जितना बोलिएगा, और दिखाऊंगा कि लॉस का खाना दिखा दीजिए मेरे को, जितना प्रिंसिपल था उस पर भैया आपको मुनाफा ही दिखेगा। ये है etf का पावर, फैक्ट बता रहा हूँ, अच्छा लगेगा देख के, ठीक है। तब जाके मैं बोला कि यार ऐसे काम नहीं चलेगा, हमें तो स्विंग करके आगे बढ़ना है, क्योंकि स्विंग का तो जानते थे कि स्विंग करके ही आगे बढ़ा जा सकता है, अदरवाइज नहीं। तब जाके हम लोग निफ्टी फिफ्टी को पकड़ें, गोल्ड को पकड़ें, समझे, गोल्ड को और निफ्टी फिफ्टी बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया इन दोनों ने साथ दिया। इसीलिए वो लोग बोलते हैं कि सर आप निफ्टी बीस का ज़्यादा क्यों बता रहे हैं, अरे भाई उसी में करबे किए हैं तो हम क्या करें, हम जो किए रहेंगे वही ना हम आपको बता पाएंगे, उसी पर ना मेरे को कॉन्फिडेंस रहेगा। अब दूसरी चीज़ का हम कैसे बता दें, अब सिल्वर में तो अभी सिल्वर का दो साल हुआ नहीं है, एम सी एक्स छोड़ दिया हम सिल्वर के लेके, ठीक है, बाकी वो जिंक जुंक अब सब छोड़ छाड़ दिया, गैस वूस हम लोग बात ससुरा इधर ही ठीक है, शांति तो है कम से कम, काम धंधा में अपना मन तो लगता है, ऑफिस में आदमी शांति से तो रहता है, कितनों पैनिक हो जाए मार्केट में आपको रिस्क तो नहीं लगता है।
तो ये है भाई etf का एक्सचेंज ट्रेडिंग फंड। इसीलिए मैं बोला आप लोगों को, इसीलिए सर मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ, और पिछले डेढ़ साल से आने वाला समय जो है ना etf का ही होगा। दम है अगले में, अगले में भाई साहब दम है, ठीक है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। हमें डर नहीं है साइडवेज का, हमें डर नहीं है कि रिटर्न नहीं बना, हमें डर है यही है कि भाई डूब मत जाना। <laughs> फैक्ट बता रहे, मेरे को ये चीज़ बोलने का कोई भी मतलब वो नहीं, ख़राब नहीं लग रहा है भाई, मेरा पैसा डूबेगा तो मुझे तो ख़राब लगेगा। अब जिसको नहीं लगता है उसका तो बात अलग है, तो वो ऑप्शनों में चल जाए, कहीं भी चल जाए। तो मैं तो आपको अपने जैसा समझता हूँ, इसलिए मैं आप लोगों से इतना खुल के बात किया कि भाई देखो, प्रिंसिपल पे कभी रिस्क नहीं लेने का है और मार्केट में रुक जाने का है, पैसा कंफर्म बनेगा, ये मेरा वादा है आप लोग से। मार्केट में बस रुक जाइए आप, रुकिएगा कहाँ, ऑप्शन में कि शेयर लेके एक के दिन में पोर्टफोलियो दिखता लो पच्चीस हज़ार भाग गया शेयर में, अगला दिन दिखा लो पचास हज़ार गिर गया, टोटल अमाउंट कितना है तो दस लाख नहीं है, बताइए, हैं पाँच लाख में इतना ज़्यादा। हम बोले जा ये कौन चीज़ दिखा रहे हैं, और यहाँ देखिए इतना पैनिक हुआ फिर भी देखिए मतलब कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, पोर्टफोलियो अभी प्लस में चल रहा है, बताइए क्या दिक्कत है भाई। कितना अच्छा स्ट्रेटजी बता दिए, तीन परसेंट पाँच परसेंट सिंपल स्ट्रेटजी है, लगाइए पैसा कितना लगा सकते हैं भाई। मेरे को नहीं पता बॉटम का है और मेरे को नहीं पता टॉप का है, लेकिन इतना पता है कि तीन परसेंट में ही रहेगा और पाँच परसेंट में ही रहेगा। करवा लो मेरे से कोई भी ट्रेड करवा लो, करके दिखाओ मुझे गलत, कोई कोई भी मेरे को गलत कर दो ना भाई, मैं तो खोल के बोलता हूँ कि नहीं सर आप तो पूरा गलत है, ऐसा हो ही नहीं सकता है भाई। मैं बता रहा हूँ, मैं जो चीज़ किया हूँ ना उसी के बारे में बताता हूँ, अनाप शनाप हवाबाजी में नहीं करूँगा <laughs> क्योंकि आता नहीं है ससुरा, अगर आए तभी तो आदमी कुछ करे, अच्छा अभी नहीं करेगा तो करेंगे कुछ चीज़, आप ही बताइए यार। आप पाँच परसेंट, मेरा एक मैं बात बता रहा हूँ, कितना गिराइएगा, मान लीजिए आप अट्ठारह परसेंट गिरा दिए, हम तीन तीन परसेंट से निफ्टी को कवर करते आ रहे हैं, किसी जगह तो ऐसा होगा ना कि तीन परसेंट लग गया, वहाँ से दो परसेंट नीचे गया, वहाँ से घूम गया, तब तो हम बोलेंगे ना भाई तीन परसेंट में कवर कर लिए, पाँच परसेंट का करेंगे तो पाँच परसेंट में कवर कर लिए। इस मार्केट का मैं एक सच्चाई आपके सामने रख दे रहा हूँ कि करत करत अभ्यास जरमत हो सुजान, भाई साहब क्लियर बता रहा हूँ, और रसरी आवत जात से सिरपत पड़त निशान। इस चीज को ना गांठ मार के समझ लीजिए, सुन लीजिए, बांध लीजिए, बस। इस मार्केट में ना पढ़े लिखे की जरूरत है ना अनपढ़ की जरूरत है, ठीक है, ना यहाँ पुरुष चलाता है ना महिला इसको संभालती है और ना बच्चा कुछ देखता है। क्लियर है ये वर्ड? एकदम समझिए कि इस मार्केट में किसी भी एक डिसिप्लिन को आप पकड़ लीजिए, किसी भी, चाहे मूविंग एवरेज हो, आर एस आई हो, एम, और हम लोग तो ज़्यादा मूविंग एवरेज से करते हैं इसलिए बता रहे हैं, किसी भी चीज़ को आप पकड़ लीजिए, बस उसी पे चलते रहिए, किसी का स्ट्रेटजी मत लीजिए, आप उस स्ट्रेटजी पे कायम रहिए, वो चीज़ आपका हो जाएगा। लेकिन होता क्या है कि उस पर कायम रखने के लिए आपके पास पेशेंस नहीं है, पेशेंस होना चाहिए, ठीक है। और अगर कोई उस पेशेंस के साथ आपको व्यू दे देता है तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है, जो कि अभी हुआ है। गोल्ड में कई लोग नए नए आए और उन्होंने उन्होंने बाई किया, मैं बोला क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस है, मैं बोला भाई शांत रहो, कुछ ना होगा, आराम से बैठो यार, क्यों हड़बड़ा रहे हो, खरीद लो, क्या क्या डाटा निकाल निकाल के दिखा रहा हूँ कि भाई इतना करोड़ हुआ, इतना करोड़ हुआ, अरे मेरे को क्या जरूरत है, मैं भी चार्ट निकाल के इसको तोड़ेगा तो इतना चला जाएगा, इसको तोड़ेगा तो उतना चला जाएगा, हम भी बोल सकते हैं, लेकिन आपको डाटा से दिखा रहे हैं, वैल्यू दिखा रहे हैं, पैसा दिखा रहे हैं, आपको इंटरेस्ट जगा रहे हैं कि भाई रुक जाओ। कारण एक ही था कि <laughs> रुकिए आपका पैसा बनेगा, और आज देखिए सबका पैसा बना है।
बीस दिन पच्चीस दिन पहले से, ठीक है। ऐसा नहीं है कि नहीं पैसा बना, सबका पैसा बनेगा और आगे भी बनेगा, क्योंकि आप etf में एक्सचेंज ट्रेडिंग फंड, ये कोई एक स्टॉक नहीं है, ये पूरा एक्सचेंज के टाइप में है। जैसे निफ्टी है तो निफ्टी बीस को पूरा वो पचास स्टॉक पे पैसा लगाता है। इसीलिए मैं खाली एक्सचेंज ट्रेडिंग फंड etf के बारे में बताता हूँ, जिसमें वॉल्यूम ज़्यादा है उसी का बताता हूँ, बाकी कुछ नहीं बताता हूँ, मैं फैक्ट बता रहा हूँ। हाँ, मार्केट का मूविंग बता, मार्केट का मूव बताता हूँ, क्योंकि हम etf वाले हैं और पूरा etf पे ही एनालिसिस इस चैनल पर होता है, क्योंकि मुझे सही बता रहा हूँ, भरोसा नहीं है किसी जगह, ठीक है, इसीलिए मैं इस चीज़ को बता रहा हूँ। बहुत सही चीज़ है, आराम से निवेश करिए, आराम से चलिए। आपको मैं हकीकत बता रहा हूँ कि आप कुछ भी नहीं करिएगा ना, फिर भी आप अट्ठारह परसेंट से ऊपर का रिटर्न बना के निकल जाइएगा, इतना कॉन्फिडेंस के साथ बता रहा हूँ। तो आशा करता हूँ कि आप लोग <laughs> मेरे द्वारा जो भी बताया गया बात को जितना समझ में आता है रखिएगा, अदरवाइज छोड़ दीजिएगा। प्लीज़ एग्जिट हो, हम कैसे बोले हैं आपको एग्जिट होने, बस इतना बता रहे हैं, मेरे पास मैंने सारे स्टॉक से एग्जिट होके शांति से etf में निवेश करके और प्रॉफिट बना रहा हूँ, ठीक है। एक दो साल नहीं, पिछले कई सालों से, अब मुझे तो ध्यान में भी नहीं आता है, ठीक है, अब वो देखना पड़ेगा। तो आशा करता हूँ कि आप लोग इस चीज़ को समझ रहे होंगे और इस चैनल में आपको कभी भी किसी प्रकार का कोई भी धोखा या इस तरह का, और देख लीजिएगा प्लीज़ कोई चैनल बना के कुछ इस तरह का मेरा और कुछ नहीं है, सिर्फ दो ही चैनल है ना, ठीक है। फेसबुक का एक लिंक देने के लिए मैंने बनाया था, इसके अलावा मेरा कुछ नहीं है भाई। तो आप लोग कहीं भी इधर उधर ज्वाइन मत हो जाइए, कोई पैसा वैसा किसी को मत दीजिए। और प्लीज़ मेरे को एक ही चीज़ मांगता है, मांगते हैं हम आपसे, जब भी प्रॉफिट बुक करें ना बताइएगा जरूर, अंदर से ना खुशी महसूस होता है। बस इतना ही कहकर दोस्तों मैं अपनी वाणी को विराम करने से पहले एक बार सब चीज़ को इकट्ठा कर लेता हूँ और व्यू बता देता हूँ कि मार्केट में एक्सचेंज ट्रेडिंग फंड में अगर वॉल्यूम है तो उससे बड़ा अच्छा निवेश पूरे मार्केट में कहीं नहीं है, ठीक है। इतना ही कहकर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।